कोई भी कुपाई है हाँ, अब जिनको इस्टोन बारबर बनता है उनको एक तो चूना तो नहीं ही खाना फिर क्या करना है वो आप चाहे तो लिख लीजे एक मेडिसिन मैं बताता हूँ, होमियोपैथी की है वो आपको किसी भी होमियोपैथी शौप में मिलेगी उसका नाम बर्बेरिस अंग्रेजी में A, B भी होता ना A, B तो B, E, R, B, E, R, I, S B, E, R, B, E, R, I, S बर्बेरिस ये एक शब्द है इसके बाद आगे एक और शब्द है वल्गेरिस उसके दूसरा वाला भी है V, U, L, G, A, R, I, S बर्बेरिस वल्गेरिस आगे लिखते ना है मदर टिंचर मदर टिंचर यह उसकी पुटेंसिय है वो दुकान वाला समझेगा वो आप के लिए नहीं अब यह दवा लेनी है पंदरे बूने एक चोठाई कब पानी गुन गुन उसमें पंदरे बूने इस दवा की डाल दी है और दिन में तीन से चार बार पीना है सुबध उबर शाम राद चार बार अधिक से अधिक कम से कम तीन बार लगातार एक से डेड़ महीने कभी कभी दो महीने भी लग जाते हैं तो जितने भी स्टोन्स हैं कहीं भी हों गॉल्प्रेडर में हों या तो किड्डी में हो, या यूरित्रा के आसपास हो, मूत्रपिंट में हो, वो सभी इस टोट को डिजॉल्व करके ये लिखाते हैं। चौथाई पानी, चौथाई कप, गुर्गुना पानी, रस से पंद्रे भूदे, चार बार लेना है, एक से बेड़ महीने लगातार लेना, दो महीने भी ले सकते हैं। एक दूसरी दवा जरूर लिखे लिए। ये तो है जब तूट के निकल गया, दुबारा भविश में कभी ना बने, उसके लिए एक दवा लिखे लिए, क्योंकि बहुत लोगों को बार बार टेंडेंसी है, इक बार तूट के निकल गया, बहुत अच्छा, अब कभी इने चाहिना, और उसके आगे लिखना है वन ताउजन्द, एक हजार नमबर, ये लिखे लिखे लेगेंजे, इसकी दो दो बून सीधे जीप पर दिया, डाल दीजे, सुबह दुपर शाम, बस, एकी दिन में तीन पार दे दीजे, फिर भविश्य में कभी भी दुबारा इ नहीं। पहले बर्बरेस लेना पूरा स्टोन आपका निकल जाए उसके बार आप चाईना लेना है। नहीं बिल्कुल नहीं यह गल्दी मत करिए ले ले पहले बर्बरीस लें इस्टोन निकालना ही पड़ेगा उसके बार चाहिना फिर उसके बार चाहिना वन ताउजें की दोज ले लिजिए कर सकते हैं एक ही दिल लेना है तीन बार लेना है दो दो ड्रॉप सीधे जीब पर डाले हो सुबह लुपर शाम बर्बरीस तीन महीने तो मैक्सिमम हो गया एट्मोस्ट हो गया एटलीस दो महीने एक ही दिल लेना है तीन डोज बस वो सफिशेंट है